एक लड़की ने मेरा एक अश्लील वीडियो बना लिया है और वो मुझे blackmail कर रही है। मैं सर उसे गालियां दूं तो कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि वो मेरे उस वीडियो को वायरल कर दे। आज इस वीडियो में बात करेंगे, मत देना गलती गालियां वरना वो लड़की आपके इस वीडियो को वायरल भी कर सकती है। ये कमेंट्स एक स्टूडेंट ने या फिर एक व्यूवर्स ने हमें किया। आज हम इसी पर चर्चा करेंगे कि क्या ऐसा संभव है या फिर ऐसा हो सकता है कि एक लड़की को जब आप गाली दोगे जबकि वो आपके साथ एक स्कैम कर रही है तो वो गुस्से में आके कहीं आपके उस वीडियो को social media पर वायरल ना कर दे। तो इसी पर चर्चा करने के लिए आज आए हैं इस वीडियो में। तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel education for Bharat पे और मैं हूं आपका दोस्त बी के तिवारी। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सेक्सटोर्शन स्कैम की। ये हमारे देश में आजकल खूब पनप रहा है। सेक्सटोर्शन केस के हजारों एग्जाम्पल हमें रोज देखने को मिलते हैं। ऐसे हजारों लोग रोज इस पूरे स्कैम में फंसाए जाते हैं, उनके साथ ठगी की जाती है और उनसे लाखों रुपए लूटे जाते हैं। अगर पुलिस की बात करें, पुलिस भी बहुत प्रयास करती है ऐसे लोगों को पकड़ने का, लेकिन इन साइबर क्रिमिनल्स के पास ना तो अपना खुद का सिम कार्ड होता है, ना ही अपनी खुद की बैंक डिटेल होती है। ये सारी चीजें ये किराए पर लेकर लोगों के साथ फ्रॉड करने में इस्तेमाल करते हैं। अब बड़ा मुख्य तथ्य यह है कि इन लोगों के पास ये सारी चीजें आती कहां से, जिसके लिए भी कई सारे ऐसे एजेंट या दलाल बने हुए हैं जो फर्जी तरीके से सिम कार्ड या फिर अकाउंट्स को प्रोवाइड कराते हैं, इन लोगों को अवेलेबल कराते हैं और वो लोग इसके बदले में एक अमाउंट या फिर एक रेंट इनसे लेते हैं। यानी कि अगर इसको ऐसे बात करें कि आपको ये फर्जी सिम और फर्जी अकाउंट मिल जाएगा जिसके लिए आपको एक महीने का फिक्स आपको एक किराया इनको देना पड़ेगा और उस किराए के बदले में वो आप उस डॉक्यूमेंट्स को या फिर उस सिम कार्ड को, उस बैंक अकाउंट्स को आप यूज कर सकते हैं, और वो भी एक ऐसे गंदे काम के लिए जिसमें आप लाखों लोगों के साथ स्कैम करोगे और स्कैम का पैसा उस अकाउंट में आप लोगे। यानी कि कितना भयानक और कितना गंभीर प्रवृत्ति का यह अपराध आजकल बड़ी तेजी के साथ फल फूल रहा है। अगर आपने सेक्सटोर्शन के बारे में अगर कंप्लीटली अगर आपको जानकारी नहीं है, आप जानना चाहते हैं कि स्कैम क्या है, तो आप हमारी इस वीडियो को देखिए। मैंने इस वीडियो में सेक्सटोर्शन के बारे में आपको पूर्णतः सारी जानकारी देकर आपको समझाया है। दोस्तों, क्या ये रियलिटी है, क्या ये हकीकत है कि जो स्कैमर आपके साथ फ्रॉड कर रहा है उस स्कैमर के द्वारा आपको blackmailing किया जा रहा है, आपसे पैसे की डिमांड की जा रही है और अब उसे ये बताएं कि तुम जो कर रहे हो वो फ्रॉड हो, तो ऐसे में उसको गुस्सा आना स्वाभाविक है। क्या ऐसा हो सकता है कि वो गुस्से में आ जाएगा इस बातों को लेकर? यानी कि ये कहावत बिल्कुल सही साबित होती हुई दिख रही है।
कि एक तो जोरी सीना जोरी और ऊपर से आप दादागिरी कर रहे हैं, यानी कि एक तो आप हमारे साथ गलती कर रहे हैं और दूसरा अगर जब हम आपको ये चीजें बता रहे हैं तो आप दादागिरी और कर रहे हैं, यानी कि वीडियो वायरल करने की धमकी दे रहे हैं। अगर इस पूरे स्कैम को अगर समझा जाए, ये स्कैम सिर्फ मौखिक रूप से होता है। मेरे कई सारे वीडियो में मैंने बताया है कि इस स्कैम में वायरल करने नहीं करने जैसा कोई लेना देना नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ ये मौखिक तरीके से किया जाता है, क्योंकि साइबर क्रिमिनल बहुत अच्छे से ये चीज़ें जानता है कि जो काम उसे सीधी अंगुली से करने से हो रहा है उसमें उसे टेढ़ी अंगुली करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। क्योंकि जब ये स्कैम किसी व्यक्ति के साथ होता है तो उस स्कैम में उस व्यक्ति का एक अंतरंग वीडियो रिकॉर्ड किया जाता है। अंतरंग का मतलब ये होता है कि उसको न्यूड स्थिति में उसके फुटेज या वीडियोज को कैप्चर किया जाता है और उस व्यक्ति के साथ जिसके साथ ये स्कैम हुआ है उसको ये कंफर्म रहता है कि उसका एक ऐसा वीडियो इन साइबर क्रिमिनल के पास स्टोर है, यानी कि वो वीडियो उन लोगों के पास है। बस इसी चीज का डर सबसे बड़ा अहम डर होता है और इसी वजह से लोग बड़ी आसानी से अपनी जेब ढीली कर लेते हैं। बेसिकली साइबर क्रिमिनल सिर्फ आपको बातों ही बातों में डराने का प्रयास करता है, आपको सिर्फ डराता है। आपके उस वीडियोज को वायरल वायरल करने की जो बातें हैं ये सिर्फ मौखिक रूप से होती है, कहीं किसी का वीडियो या फिर कहीं किसी के फोटोज वायरल नहीं करता, क्योंकि साइबर क्रिमिनल ये जानता है कि जो चीजें वो कर रहा है वो गलत है और गलत है तो यानी कि लोगों को डरा लिया जाए। अगर कोई व्यक्ति डर के पैसा दे देता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर व्यक्ति पैसा नहीं देता है तो ज़्यादा इसके साथ माथा पच्ची करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर माथा पच्ची अगर हम करते हैं तो हमारे ऊपर लीगल एक्शन हो सकता है, क्योंकि जो पीड़ित व्यक्ति है वो इसमें कंप्लेंट करा देता है और कंप्लेंट का डर इन सारे साइबर क्रिमिनलों को होता है। ऐसा नहीं होता है कि साइबर क्रिमिनल के ऊपर जब कंप्लेंट होती है तो ये लोग पकड़े नहीं जाते। इसका एक हाल ही में ताज़ा उदाहरण हमें देखने को मिला जब हरियाणा पुलिस के द्वारा एक इन लोगों के ऊपर एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया और हरियाणा पुलिस ने ऐसे 125 लोगों को गिरफ्तार किया। यानी कि ये इसका लेटेस्ट एक उदाहरण है, यानी कि साइबर क्रिमिनल के ऊपर कार्रवाई होती है। लेकिन कार्रवाई कब होती है? जब इनके खिलाफ कोई कंप्लेंट रजिस्टर्ड होती है। और इस स्कैम में साइबर क्रिमिनल को यह बहुत अच्छे से पता है कि ज्यादातर लोग इनके खिलाफ कंप्लेंट दर्ज ही नहीं कराते। उसका रीजन चाहे ये मान लीजिए आप कि वो लोग अपने आप की इज्जत को शर्मसार करने से बचने के लिए ये ऐसा करते हैं, या फिर ऐसा मान सकते हैं कि वो लोग इन लोगों से डरते हैं। वो इन सारे स्कैम में यूज किए जाने वाले साइबर क्रिमिनल के जो उदाहरण है उन सभी को बड़ी गंभीरता से लेता है और इस गंभीरता की वजह से वो इन लोगों के खिलाफ कंप्लेंट नहीं कर पाता है। ये सारी चीजें एक्सपोज होने के बाद भी एक पीड़ित व्यक्ति ये समझता है कि हो सकता है कि उसके पास कॉल करने वाला व्यक्ति रियल का कोई ऑथेंटिक पुलिस अधिकारी या फिर कोई रियल का ऑथेंटिक कोई सोशल मीडिया का मैनेजर हो सकता है। जबकि ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से एक्सपोज हो चुकी है कि साइबर क्रिमिनल सारी जो चीज़ें करता है वो फ्रॉड तरीके से करता है। ना उसके पास खुद का कोई सिम कार्ड होता है, ना उसके पास खुद का कोई अकाउंट होता है। सारी चीज़ें रेंट पर लेकर वो लोगों को ठगने के लिए इस तरीके के वीडियोज को यूज करता है। पोर्न वीडियो दिखाकर उनका एक वीडियो रिकॉर्ड करता है और उसके बाद उसी वीडियो को रिकॉर्ड करने के बाद पीड़ित व्यक्ति को परेशान करता है, उसको बाकायदा कॉल करके डराता है, मौखिक रूप से उसे बड़ी-बड़ी धमकियां देता है। लेकिन रियलिटी क्या है, जब उस व्यक्ति का या उस क्रिमिनल का जब कोई पीड़ित सही तरीके से जवाब देता है, उसके साथ अभद्र भाषाओं का प्रयोग करता है, गाली गलौज करता है, तो साइबर क्रिमिनल को बहुत अच्छे से समझ में आता है कि वो अब आपको कोई पैसा नहीं देगा। उसका रीजन क्या है कि वो सारी चीज़ें यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर या फिर समय-समय पर जो पुलिस के द्वारा ये सारी चीज़ें प्रकाशित की जाती है, पीड़ित लोगों को ये समझाया जाता है कि अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप इन सारी चीज़ों को ध्यान रखें, आप उसकी किसी भी डिमांड को पूरा ना करें, अन्यथा अगर आप उसकी डिमांड को पूरी करते हैं तो इसकी स्वयं आपकी जिम्मेवारी रहेगी और आप ठगे हुए जाएंगे या फिर ठगे हुए महसूस करोगे। इन सारी चीज़ों के ऊपर साइबर क्रिमिनल को बहुत अच्छे से पता है कि अगर जो वो काम कर रहे हैं वो बिल्कुल अनलीगल है। किसी व्यक्ति का आप धोखे से वीडियो बनाते हो, उस व्यक्ति को blackmail करते हो, ये सारे क्राइम हैं, इनके लिए निश्चित सजाएं मिलती हैं, उनका निश्चित सजाओं का प्रावधान है। ये हमारे ऑफेंस हैं जो हमें आईपीसी में देखने को मिलते हैं, है ना। तो इसमें सारी चीज़ें ये गैर कानूनी और अनलीगल तरीके से हैं। ये सारी चीज़ें साइबर क्रिमिनल को बहुत अच्छे से पता है, इसलिए वो ये चाहकर भी उन लोगों के वीडियोज या फिर फोटोज को कहीं पे वायरल नहीं करता है। ये सारी जो युद्ध है या फिर ये जंग है या पूरा का पूरा ये जो कर्मकांड है, ये कर्मकांड टोटली मौखिक रूप से होता है। और साइबर क्रिमिनल को इसमें बड़ा मजा आ रहा है क्योंकि उसे पता है कि मौखिक रूप से लोगों को डराने पर लोग इतने डर जाते हैं और लाखों रुपए उनके अकाउंट में स्वयं चलकर जमा करा देते हैं। तो इसलिए साइबर क्रिमिनल आपको रोज फंसाने के लिए इस तरीके के नए-नए फ्रॉड को लाता है और इस तरीके के फ्रॉड को आपके साथ करने के लिए तैयार रहता है। तो यानी कि जो ये कमेंट्स आप लोगों के द्वारा किया जा रहा था, जो ये क्वेश्चन आप लोगों के द्वारा पूछा जा रहा था कि क्या सर हमारे साथ जो स्कैम हुआ है उस स्कैम में अगर हम उन्हें गाली दें या फिर उसे धमकाएं तो क्या हमारा वीडियो वायरल कर देंगे, तो इसका जवाब आपको मिल गया होगा। इसका यही जवाब है कि वो लोग आपका किसी भी वीडियो को अगर आप गाली देते हैं तो भी, अगर आप गाली नहीं देते हैं तो भी, किसी भी कंडीशन में वो आपके वीडियो को कहीं पे भी अपलोड नहीं करने वाले हैं। एक दो लोगों को एक क्वेश्चन ये भी है कि सर मेरे किसी परिचित या फ्रेंड को भेजा है, तो उसका सिर्फ और सिर्फ रीजन ये होता है कि आप लोग जब उन्हें ब्लॉक कर देते हैं और उसे प्रॉपर जानकारी आप नहीं देते हैं। अगर आपके साथ ये स्कैम हुआ है तो आपको साइबर क्रिमिनल को सिर्फ ये बताने की ज़रूरत है कि ये ऐसा एक स्कैम है और ये काफ़ी तेज़ी के साथ हमारे देश में चल रहा है, तो आप इसमें साइबर क्राइम कर रहे हैं। मैं आपको कोई पैसा या फिर कोई चार्ज आपको नहीं देने वाला हूं। आप जो मेरा साथ करना चाहते हैं, अगर आपके रियल के ऑथेंटिक ऑफिसर हैं, पुलिस के आप अधिकारी हैं और आप रियल में कोई इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, तो आप पूर्ण तरीके से उस इन्वेस्टिगेशन को कर सकते हैं। ये चीज़ें जैसे ही साइबर क्रिमिनल को पता लगती है, साइबर क्रिमिनल बहुत अच्छे से समझ जाता है कि लोगों को जानकारी हो चुकी है, लोग अब अवेयर होना स्टार्ट हो चुके हैं, इसलिए वो बिना कुछ देरी किए हुए उसका पीछा छोड़कर किसी अन्य व्यक्ति के साथ फ्रॉड करने में लग जाता है। दोस्तों, इस तरीके से आप अपने आप को बचा सकते हैं। अगर आप गाली देते हैं, उसके साथ अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं, आप अपने आप को इस पूरे मामले से निकालकर सुरक्षित कर सकते हैं। कहीं कोई वीडियो आपका सोशल मीडिया पर वायरल नहीं होने वाला है। ये जो भी आपको कोई बता रहा है कि गाली देने से वीडियो वायरल हो सकता है, तो ये सिर्फ झूठ बात है। आपको इन बातों में बिल्कुल भी नहीं पड़ना है अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हो तो। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और मैं आशा करता हूं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे, ताकि ये वीडियो उन लोगों के पास भी पहुंचेगा जिन्हें हमारी इस वीडियो की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।